हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ मेरी one of favourite Indian dessert की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये है thekua, या फिर आप इंडियन तरीके का बिस्किट इसे मान लो। इसे बेक भी करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसे हम फ्राई करके बनाएंगे। बहुत ही आसान होता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये स्पेशली दिवाली के बाद जो chhath वाला टाइम होता है उस टाइम पे बनाया जाता है बिहार में। तो चलिए आज इसी को बनाना सीखते हैं। इसका आप टेक्सचर देख सकते हैं। इसे बनाने के लिए वैसे तो एक सांचा यूज़ होता है, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बिना सांचे के भी बहुत सारी डिज़ाइन सिखाने वाली हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसे बनाने की। सबसे पहले हम लेंगे गेहूं का आटा। तो थोड़ा सा ज़्यादा ही मैं बना रही थी, इसलिए मैंने एक किलो के जितना गेहूं का आटा लिया था, लगभग चार कटोरी के जितना। आप चाहे तो मैदे में भी बना सकते हैं, बट ट्रेडिशनली गेहूं के आटे के साथ बनता है। अब यहाँ पे ये गुड़ है दोस्तों, इसे चाहे तो आप कद्दूकस कर लें या फिर इसका पाउडर भी मिलता है बाज़ार में। आप गुड़ की बजाय चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं गुड़ के साथ बना रही हूँ। गुड़ को मैंने हल्का सा फोड़ के मिक्सी में चला लिया था। मिक्सी में बहुत ज़्यादा देर के लिए ना चलाएं, बस हल्का सा क्रम्बल हो जाए ना, इतना करना है। तो मैंने आधा किलो के जितना गुड़ इसमें यूज़ किया है एक किलो गेहूँ के आटे में। अब इसमें हम डालेंगे घी। घी करीबन आधा कप के जितना पड़ा था, मैंने फिर से डाला था। इसमें हमें बेसिकली मोयन लगाना है, यानी कि जब सारी चीज़ें हम मिलाएं, बाद में मुट्ठी बांधें तो हाथ में इसका आटा रुकना चाहिए। इसमें हम डालेंगे सौंफ। सौंफ मस्ट है इस रेसिपी में, इसी का मेन फ्लेवर आता है, तो इसे बिल्कुल भी स्किप ना करें। ये इलायची कुटी हुई, थोड़ा सा किशमिश डाल सकते हैं आप, आपकी मर्ज़ी है। नारियल बहुत ज़रूरी है दोस्तों। नारियल इस तरीके से चॉप करके भी डालें, मुंह में क्रंच आता है, और साथ ही में आप इस तरीके से बुरादा भी डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। बस सारी चीज़ों को मिक्स करना है। ये हमारे देसी बिस्किट की रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक thekua नहीं खाया है, अगर आप एक बार बनाएंगे तो फिर आपके घर में होम किचन में ये चीज़ हमेशा डब्बे में भरी रखी होगी, अगर आपने एक बार इस बिस्किट को टेस्ट किया। बस सारी चीज़ों को आपको हाथ से अच्छे से एक बार मिक्स कर देना है। अभी मुझे घी कम लग रहा है तो थोड़ा सा मैं और डालूंगी। मैंने लगभग आधा कप के जितना घी पूरे आटे में ऐड किया था। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपका आटा बस बंधना चाहिए। ये देखिए, मैं ऐसे बार बार बांध बांध के चेक कर रही थी, तो अभी मुझे इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो ठीक लग रही है। अब इसमें हम डाल देंगे दूध। आप चाहे तो पानी के साथ भी गूंद सकते हैं, लेकिन दूध से तो काफ़ी रिच फ्लेवर आता है, तो मैं दूध डाल रही हूँ। दूध नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे है, कोई गर्म ठंडा डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा थोड़ा दूध डाल के आपको इसका सेमी टाइट, थोड़ा सा टाइट डो ही लगाइएगा, ढीला आटा मत गूंदिएगा। थोड़ा टाइट लगाएंगे तो आपके बिस्किट यानी कि thekua उतने ही ज़्यादा खस्ता बनेंगे।
ये देखिए मुझे गूंदने में दिक्कत हो रही है, लेकिन मैं बहुत ही थोड़ा सा दूध और ऐड करके एक से दो चम्मच इसका मैंने इस तरीके से डो बना लिया। आप देख सकते हैं बहुत टाइट है, लेकिन इसी से हमारे thekua काफ़ी अच्छे बनेंगे। अब थोड़ा थोड़ा आप डो निकालें। अब बारी आती है इसके शेप बनाने की। लेमन साइज़ के बॉल निकालें, जो एक नींबू का साइज़ होता है उस साइज़ के इसके आटे के गोले आपको बना लेने हैं। ट्रेडिशनली ये जो thekua होता है इसका सांचा आता है दोस्तों लकड़ी का, वो भी मैं अभी आपको दिखा दे रही हूँ, लेकिन मैं आपको यकीन मानिए इसी वीडियो में बहुत सारी ऐसी डिज़ाइंस हैं जो कि बिना सांचे के आप घर वाली चीज़ों के साथ बड़े आराम से बना सकते हो, वो दिखा दूँगी। ये सांचा होता है, इस तरीके से डिज़ाइन होती है आगे पीछे। अगर आपके पास ये है तो घी लगा के इस पर अपने मन चाहा शेप बना लें, नहीं तो आगे तो मैं आपको दिखा ही रही हूँ किस तरीके से बिना सांचे के बनाएंगे। थोड़ा घी लगाना ज़रूरी है क्योंकि लकड़ी का सांचा है, ये चिपके नहीं, इसलिए थोड़ा सा घी लगा लें पहले ही। अब आपको एक बॉल उठानी है, इसे थोड़ा सा और राउंड शेप देने की कोशिश करें और जैसे मुझे फ्लावर बनाना है इसके ऊपर रखें और हथेली से ऐसे दबा दें, अपने आप ही शेप बन जाएगा। है ना कितना सुंदर, और देख के ही लग रहा है कि कितना ज़्यादा ये खस्ता बनने वाला है। मैं इसी तरीके से एक दो डिज़ाइन आपको और दिखा दे रही हूँ। ये नीचे वाला, इसमें पत्ती का शेप आता है, थोड़ा सा आप पत्ती का शेप ऐसे ऊपर से डो को दे भी सकते हैं, यानी कि एकदम गोल ना रहे, ये थोड़ा सा लंबाई में कर दें जैसे मैं दिखा रही हूँ वीडियो में। और ये देखिए ये पत्ती का शेप आ गया। ये मैं पीछे वाली भी डिज़ाइन इसकी दिखा दे रही हूँ। दोस्तों इसे बनाते समय अगर आपके ठेकुए के साइड्स थोड़े से कटे फटे बने, यानी कि उतनी ज़्यादा फिनिश ना आए, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो डो है काफ़ी ज़्यादा टाइट होता है। कटे फटे होंगे तो उससे आपका जो thekua है और ज़्यादा क्रिस्पी और खस्ता बनता है, तो उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हमने आटा ही टाइट लगाया है, इस वजह से साइड्स इसी तरीके से दिखेंगे। अब मैं आपको घर वाली चीज़ों के साथ कैसे डिज़ाइन बनानी है वो दिखा देती हूँ। ये देखिए इस तरीके से मैं एक फ़ोक का इस्तेमाल कर रही हूँ डिज़ाइन देने के लिए। ये भी कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास सांचा नहीं है तो आप इस तरीके से अलग-अलग डिज़ाइन बना सकते हैं। ये तो था फोक के साथ। अभी मैं और भी चीज़ों के साथ दिखा दे रही हूँ जो कि हमारे घर पे बड़े ईजिली अवेलेबल होते हैं। थोड़ा जो गोल आटा है उसको चपटा कर दें, फिर उसके बाद ये इस तरीके से छानने वाली छन्नी होती है दोस्तों, जैसे हम कोई फ्राइड आइटम बनाते हैं उस वो वाली छन्नी, उससे भी बड़ी सुंदर डिज़ाइन बनती है, बिल्कुल इस तरीके से। ये हो गई दूसरी डिज़ाइन। अब मैं तीसरी दिखा रही हूँ। थोड़ा सा आटा हम फ्लैट कर लेंगे गोल करने के बाद।
अब हम बनाएंगे, ये चाय वाली छन्नी है, ये पीछे वाला हिस्सा है इसकी डंडी से पीछे इस तरीके से एक डिज़ाइन होती है, आप उसकी मदद से भी घुमा घुमा के इस तरीके से फ्लावर बना सकते हैं। एक तो हो गया ये। अब चम्मच से, चम्मच का आगे वाला हिस्सा यूज़ करके ये हो गई हमारी चौथी डिज़ाइन बिना सांचे के। हमारे घर में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मतलब जो इसकी डिज़ाइन है ना, बिना सांचे के आप अपनी क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग कैसे भी बना सकते हैं। अब मैं आपको पत्ती बना के दिखा रही हूँ। इसे थोड़ा सा सिलेंड्रिकल शेप देने के बाद चपटा करें और ऊपर से थोड़ा सा कोन दे दें। ये एक पत्ती के तरीके से लग रहा है। अब चाकू या फिर चम्मच भी आप यूज़ कर सकते हैं। चाकू का इस तरीके से पीछे वाला हिस्सा यूज़ करें, ज़्यादा धार वाला नहीं, जो मोटा वाला हिस्सा है उसे यूज़ करके आप इसकी पत्ती बना सकते हैं। ये देखने में सांचे वाली भी पत्ती से ज़्यादा सुंदर लगता है। आप देखिए कितना आसान है, कोई भी बना सकता है। तो एक एक करके आप इस तरीके से बाकी के सारे बिस्किट तैयार कर सकते हैं। इस तरीके से प्लास्टिक की टोकरी होती है दोस्तों हम सभी के घर पे। मैं एक डिज़ाइन आपको इससे भी दिखा दे रही हूँ। मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है, don't worry. Dough को इस तरीके से रखेंगे, थोड़ा सा प्रेस करेंगे ताकि दब जाए, दूसरे साइड का डिज़ाइन आ जाए। और ये देखिए कितनी ज़्यादा सुंदर डिज़ाइन है ये भी। तो ये आपकी क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है। मैंने आपको बिना सांचे के पाँच छः डिज़ाइंस अभी तक सिखा दी हैं। आपके घर में ऐसी बहुत सारी चीज़ें होंगी जिससे आप अलग-अलग अपने इनोवेशन के अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो है ना कितनी आसान सी रेसिपी। तो ये वीडियो देख के कोई भी इसे बना सकता है, चाहे आपके पास सांचा हो या ना हो, उसकी कोई टेंशन नहीं है। आप thekua बड़े आराम से बहुत सारी डिज़ाइन में बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे thekua तैयार कर लिए। अब इसे हम करेंगे डीप फ्राई। इसे बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं फ्राई किया जाता है दोस्तों। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, थोड़ा सा डो डाल के आप चेक कर लें। ये देखिए डो डालते ही इसमें बुलबुले शुरू हो गए, यानी कि तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसे हम एक एक करके डाल देंगे। ये पत्ती वाला। इसे दोस्तों मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको, यानी कि मध्यम से धीमी आंच के बीच में पकाना है। एक बैच फ्राई होने में आ, कम से कम सात से दस मिनट लगते हैं, तभी आपका thekua अच्छे से पकेगा, नहीं तो अंदर से कच्चा रह जाएगा, ऊपर से कलर तो आ जाएगा क्योंकि गुड़ डाला है इसमें हमने। एकदम अच्छे से क्रिस्पी और अंदर से खस्ता बने, इसलिए आपको इसे धीमी आंच पे ही फ्राई करना है। एक बार में जितना आ पाए उतना ही डालें, बहुत ज़्यादा भर भी ना दें क्योंकि फिर टूट जाएगा ना, पलटते वक्त दिक्कत होगी आपको। तो एक बार में मैं जितना मैक्सिमम डाल सकती थी मैंने डाल दिया।
और इसे बार बार करछी से चलाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। कोशिश करें कि इस पर कम ही काम करें करछी से, क्योंकि पलटते वक्त टूटने के चांसेस होते हैं, इतनी खस्ता होता है ये डो। तो एक बार जब अच्छे से हो जाए दो से तीन मिनट तो इसे पलट लें। क्योंकि इसमें हमने गुड़ डाला है तो इसमें एक बहुत अच्छा कलर आएगा। अगर आप चीनी के साथ भी बना रहे हैं तो भी बहुत अच्छा कलर आएगा। लेकिन ट्रेडिशनली जो thekua बनता है ना, वो गुड़ और गेहूँ के आटे के साथ ही बनता है। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप मैदा और चीनी भी यूज़ कर सकते हैं उसकी जगह पे। जब एक साइड हो जाए इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड भी हम पका लेंगे। जब एकदम अच्छे से क्रिस्पी हो जाए, गोल्डन हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे एक बैच फ्राई हो गया है। इसी तरीके से मैं बाकी के भी फ्राई कर लूँगी। एक्स्ट्रा ऑयल निकाल लें दोस्तों। आप चाहे तो इसे एक टिश्यू पेपर पे भी रख सकते हैं ताकि जो इसका एक्स्ट्रा तेल है वो हट जाए। ये देखिए कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं सारे डिज़ाइंस हमने जो बनाए हैं। पत्ती भी कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो जो भी खाएगा वो गेस नहीं कर पाएगा कि आपने इतनी सुंदर डिज़ाइंस कैसे बनाई हैं। और खाने में तो इसका टेस्ट इतना लाजवाब होता ही है कि अगर आपको डिज़ाइन भी बनाने का मौका नहीं है, आप ऐसे गोल चपटा करके भी बिना डिज़ाइन के भी डाल सकते हैं, लेकिन डिज़ाइन के साथ थोड़े से अट्रैक्टिव लगते हैं। इसे आप एक एयर टाइट कंटेनर में रख के महीनों खा सकते हैं, तीन तीन चार चार महीने ख़राब नहीं होते दोस्तों। पहली बात तो इतने दिनों तक इस तरीके की चीज़ें बचती नहीं हैं, लेकिन ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। आप रूम टेम्परेचर पे रख के इसे तीन से चार महीने खा सकते हैं। तो दोस्तों आज की ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। और मेरी इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद जो भी जैसा भी आपका बनता है आप मुझे प्लीज़ यहाँ पे आके अपना फीडबैक शेयर करें ताकि इस तरीके की और भी अमेजिंग रेसिपीज़ मैं आप सभी के साथ शेयर करती रहूँ। तो दोस्तों अगर आप अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं, इसी तरीके की रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। साथ ही में बेल आइकन यानी कि घंटी जैसा साइन भी याद से दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नए वीडियोज़ अपलोड करूँ उनके नोटिफिकेशंस आपसे मिस नहीं हों। अब ये देखिए इसमें जो हमने बीच बीच में कटे हुए नारियल डाले ना, मैंने इसलिए बोला था ये खाने में इतने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, काफ़ी अच्छा क्रंच आता है इसकी वजह से और सौंफ की वजह से एक बेहतरीन फ्लेवर आता है। तो ये दो चीज़ें बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है। कोई बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल होम इंग्रेडिएंट के साथ मैंने आप सभी को आज thekua बनाना सिखाया। I just hope कि आप सभी को पसंद आया हो। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye and keep cooking.